Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. आज मैं नेशनल केमिकल लेबोरेटरी, जिसको हम एनसीएल भी बोलते हैं, उसकी वेबसाइट के ऊपर हूँ और ये CSIR का एक बॉडी है, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी, ये पुणे के अंदर है। इस वेबसाइट पे आने की वजह यह है क्योंकि यहाँ पे कुछ पोजीशंस एडवर्टाइज़ हुई हैं जिनके विषय में आपको बताना ज़रूरी है। तो जैसे ही आप इनकी वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, यहाँ पे ऑप्शन है ज्वाइन अस का। ज्वाइन अस के ऊपर जा कर के आप नीचे जॉब वैकेंसीज़ के ऊपर जाएंगे और जॉब वैकेंसीज़ से आप प्रोजेक्ट वैकेंसीज़ के ऊपर चले जाइए। तो जैसे आप प्रोजेक्ट वैकेंसीज़ पे क्लिक करेंगे तो आप एक वेबसाइट, एक पेज के ऊपर रिडायरेक्ट होंगे जहाँ पे जितनी भी पोजीशंस, अ, इसमें नेशनल केमिकल लेबोरेटरी में आई हुई हैं वो आप उनमें अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, एक चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ पोजीशंस जो हैं वो सेवनटीन्थ को आई हैं और कुछ पोजीशंस जो हैं वो एटीन्थ, नाइनटीन्थ इस तरीके से आई हुई हैं। अब यहाँ पे डिवीज़न मेंशन्ड है, जैसे कि नाइनटीन्थ को जो पॉलीमर साइंस एंड इंजीनियरिंग की वैकेंसी आई है, पब्लिकेशन एंड साइंस कम्युनिकेशन की नाइनटीन्थ को आई है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की आई। इसी तरीके से एटीन्थ को अगर आप देखें तो बायोकेमिकल साइंसेज डिवीज़न की वैकेंसी आई हुई है। इसी के साथ साथ नाइनटीन्थ को भी आ, हमारी मतलब कि एक डिवी यहाँ पे पी ए वन की जो वैकेंसी है वो भी हमारे मतलब की ही है। तो चलिए, मैंने ऑलरेडी इन लोगों को, इन दोनों चीज़ों को डाउनलोड कर रखा है और आपको दिखाते हैं कि क्या-क्या मेंशन्ड है, फिर आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने ऑलरेडी इन दोनों को डाउनलोड करके रखा हुआ है, इन दोनों वैकेंसीज़ को। तो सबसे पहली वैकेंसी जो है वो सेवनटीन्थ को एडवर्टाइज़ हुई है। आप अगर वापस जाना चाहें तो आप ये देख सकते हैं। तो सेवनटीन्थ को ये, अ, वैकेंसी, ये दोनों वैकेंसी एडवर्टाइज़ हुई है। उसमें जो ये, अ, पी ए टू और वाली जो वैकेंसी है, ये आप इस पर अगर क्लिक करेंगे तो आपका इस पीडीएफ ये डाउनलोड हो जाएगी। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रोजेक्ट एसोसिएट टू के लिए वैकेंसी है, अ, जिसमें कि अच्छा एक चीज़ और मैं बता दूं कि ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा क्योंकि यहाँ पे बीटेक के स्टूडेंट्स के लिए भी, अ, एक वैकेंसी है, उसके विषय में भी मैं बता दूंगा। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले यहाँ पे कौन से डिवीज़न के अंडर में वैकेंसी आई है, National Collection of Industrial Micro Organisms, N C I M बोल रहे हैं इसको। सब्जेक्ट है टेक्निकल सर्विसेज, NCIM। अब प्रोजेक्ट का कोड यहाँ पे मेंशन्ड है, पोस्ट का जो नेम है वो प्रोजेक्ट एसोसिएट टू है, नंबर ऑफ पोजीशंस वन है। अब यहाँ पे minimum prescribed educational qualifications mentioned है, मतलब सिर्फ और सिर्फ मास्टर्स डिग्री वाले स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, मतलब एमएससी या एमटेक बायोटेक्नोलॉजी या माइक्रोबायोलॉजी।
ये आप एक रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से हो, इसके अलावा आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट में in industrial and academic institutions और साइंस टेक्नोलॉजी ऑर्गेनाइजेशंस, मतलब आपके एक्सपीरियंस भी इसमें मांग रहा है। याद रखिएगा डेजर्टेशन को आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस के तौर पे काउंट नहीं किया जाएगा। डिज़ायरेबल एक्सपीरियंस का मतलब क्या हो गया, ये अगर हो तो अच्छा है। तो यहाँ पे sound knowledge with of working with microbes, microbes के बारे में या अगर माइक्रोबियल कल्चर को आइडेंटिफाई करने का आइडिया है आपको तो आप एक अच्छे कैंडिडेट हो सकते हैं इस पोजीशन के लिए। एज लिमिट जो है वो 35 इयर्स है। और दूसरी चीज़ की अगर मैं कंसोलिडेटेड इमोल्यूमेंट्स के बारे में बात करूं तो 35,000 प्लस एच आर ए उन स्कॉलर्स को मिलेगा जो C S I R NET या गेट वगैरह के थ्रू यहाँ पे आएंगे, और या फिर कोई भी और नेशनल लेवल एग्जामिनेशन आपने सेंट्रल गवर्नमेंट का क्लियर किया हुआ है तो आपको 35,000 प्लस एच आर ए मिलेगा। लेकिन अगर आपने इस लेवल का कोई एग्ज़ाम क्लियर नहीं किया है तो 28,000 प्लस एच आर ए आपको मिलेगा। अब दूसरे पोजीशन के तरफ जाते हैं। ये प्रोजेक्ट कोड है T S P zero two four one two six, post का नाम है सीनियर प्रोजेक्ट एसोसिएट, पोजीशन सिर्फ एक है और यहाँ पर भी मास्टर्स डिग्री मांग रहे हैं माइक्रोबायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी में, बट यहाँ पे जो एक्सपीरियंस है वो चार साल का मांग रहे हैं और आपके पास वैसे ही मतलब आर एन डी सेक्टर में आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, चाहे किसी इंडस्ट्री में चाहे एकेडमिक इंस्टीट्यूशन के अंदर। अपार्ट फ्रॉम that अगर आपके पास माइक्रोबियल आइडेंटिफिकेशन जैसे मैंने पहले कहा था उस तरीके का कोई एक्सपीरियंस है तो आप बहुत बेहतर कैंडिडेट हैं यहाँ पे। एज लिमिट जो है वो 40 इयर्स यहाँ पे दी गई है और कंसोलिडेटेड इमोल्यूमेंट्स के बारे में बात करूँ तो 42,000 प्लस एच आर ए है, यानी कि आपकी सैलरी यहाँ पे काफ़ी अच्छी हो जाती है। अगर मैं project code, next project code के बारे में बात करूँ, ये T S P zero two four one two six, यहाँ पे सीनियर प्रोजेक्ट एसोसिएट की पोजीशन है, नंबर ऑफ पोजीशंस वन है। अब यहाँ पे इसी के बारे में मैं बात कर रहा था, बीई या बीटेक बायोइन्फॉर्मेटिक्स के स्टूडेंट्स को यहाँ पे अलाउ किया जा रहा है और चार साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर भी मांगा जा रहा है कि आर एन डी में आपके पास चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और तो अगर डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे लाइनेक्स, माइक्रोबियल जीनोम्स या मेटाजीनोमिक डेटा एनालिसिस के अगर एक्सपीरियंस है आपके पास तो आप बेहतर कैंडिडेट हैं। एज लिमिट जो है वो 40 इयर्स है यहाँ पे और जॉब रिक्वायरमेंट्स में metagenomics, genome data sets and high end algorithms का काम यहाँ पे होगा। Emoluments 42,000 plus H R A. यहाँ पे जो इंगेजमेंट है वो इनिशियली छः महीने के लिए है, बाद में ये एक्सटेंड किया जा सकता है डिपेंडिंग अपॉन सर्कमस्टांसेस। अब आपको अप्लाई कैसे करना है, ये लिंक है अप्लाई करने के लिए।
और इसके अलावा आप डिटेल्स यहाँ पे जा कर के स्टडी कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी फ़ोटोग्राफ आपको रेडी रखनी है, फ़ोटोग्राफ का साइज़ मेंशनड है, सिग्नेचर का साइज़ मेंशनड है, आपकी मार्कशीट्स वगैरह आपको यहाँ पे लगानी पड़ेगी। और फिर हाउ टू अप्लाई में जाके आप रीड कर सकते हैं बाकी इंस्ट्रक्शंस को। एप्लीकेशंस आपको ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी तक फिल कर देनी है। चलिए, तो ये सारी की सारी डेट हो गई, बात हो गई। और इंटरव्यू जो है वो आपका इकतीस एक दो हज़ार तेईस को दस बजे ऑनलाइन होगा। तो ऑनलाइन मोड में इंटरव्यू होना है, तो आप ये इंटरव्यू आराम से दे सकते हैं। ठीक है, अगर आ, आपको कोई भी इशू है तो आप मेल कर सकते हैं। Email ID, यहाँ पे Email ID भी दी हुई है प्रोजेक्ट जो हैंडल करेंगे उनकी। ठीक है, तो ये उनका नाम है महेश धारने सर का नाम है ये। अब आ जाते हैं दूसरे पोजीशंस के ऊपर जो एटीन्थ को एडवर्टाइज़ हुई है। मैंने अभी सेवनटीन्थ के बारे में बताया, एटीन्थ के बारे में एडवर्टाइज़ जो हुई है। डिवीज़न यहाँ पे है बायोकेमिकल साइंसेस। और उसके बाद या अगर मैं दिखाऊँ ऊपर जाके आपको दिखा देता हूँ कि कौन सी पोजीशन के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। ये देखिए, ये एटीन्थ की पोजीशन है, ये P A one apply online करके दिया हुआ है, बायोकेमिकल साइंस डिवीज़न। ठीक है, तो चलिए वापस आ जाते हैं। तो प्रोजेक्ट कोड ये मेंशन्ड है, प्रोजेक्ट का नेम, प्रोजेक्ट का जो नेम है project associate one, number of positions एक है। यहाँ पर भी masters degree in biological sciences, मतलब कुछ मेंशन नहीं है। अगर आप बायोलॉजिकल साइंसेज से हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम टू इयर्स एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, ये डिज़ायरेबल है, मतलब यहाँ पे आप एज अ फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा नहीं गया। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन बस वो है आपकी कि मिनिमम टू इयर्स एक्सपीरियंस आपके पास handling in mammalian cell culture and cell biology and proteomics होना चाहिए। अगर मैं एज लिमिट की बात करूं तो 35 इयर्स है और कंसोलिडेटेड इमोल्यूमेंट्स जो हैं वो 31,000 प्लस एच आर ए। ये रिसर्च स्कॉलर्स जो कि C S I R U G C NET या गेट के थ्रू या किसी भी और नेशनल लेवल एग्जामिनेशन को क्रैक करके आए हुए हैं। अगर आप क्रैक नहीं किए हैं तो 25,000 प्लस एच आर ए आपको मिलेगा। जो ये पोजीशन के लिए जो टाइम पीरियड है वो तीन महीने का है, थ्री मंथ्स का है, जिसको आगे चल करके एक्सटेंड किया जा सकता है। अगेन बाकी सारी की सारी चीज़ें वैसे ही हैं, उसी तरीके से आप लिंक पे जा कर के अप्लाई कर सकते हैं। और ये चीज़ है कि यहाँ पे जो इंटरव्यू होगा वो थर्टी वन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को होगा, ये दस बजे से शुरू होगा, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। लास्ट डेट अप्लाई करने की ट्वेंटी सिक्स जनवरी है, इस चीज़ को भी ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much, have a good day.